हलो स्टुएंट्स, वेलकम बैक टू आर यूटूब एजक्विशन चैनल सिक्षड़केडमी आज के इस वीडियो में हम इस्टेंडेड फिप्त का पिरियोडिकल असस्मेंट टेस्ट अगस्त 2021 को सोल्ड करने वाले हैं सब्जेक्ट आपका है EBS जिसको आप इन्वाइरोमेंटल स्टेडीज भी बोलते हूं या परियावरण टाइमिंग आपको वन आवर का गिवन रहता है और टोटल मार्क्स 25 है पाँच क्वेस्टेंस आएंगे और पाँच क्वेस्टेंस जो होंगे सभी के 55 मार्क्स होंदे होंगे टोटल 25 है तो यह क्वेस्टेंस जैसे कि आप लोग देख रहे होते हैं इस्टार्ट यहाँ पर सॉल करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो या फिर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुए आपने सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे टाइम टू टाइम जैसे वीडियो अप्लोड हो नोडिफिकेशन आपको मिल जाए है ओके सो स्टार्ट करते हैं question number बन से पहला question में बोला गया राइट अब आउट्व दा करक्टरिस्टिक्स और टाइगर्स हाई इस नौस साउन एंड विज्चर्स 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 इस सब आपको इनके करक्ट्रिस्टिक्स लिखने है टाइगर्स के ओके काफी सिंपल क्वेस्टेन है गूगल पे भी आप सर्च करके यहां पर राइट कर सकते हो तिका जो गूगल में आया आप वही कोपी कर लेते हो तो सिंपल है यहां पे हम अगर लिखना चाहें तो किसी तरह से लिख सकते हैं स्टैगर्स फर्वर फेहिशंग वार न फेहिशग करेंद ब Case इस पचольш भाइछ विखन पिondव प्रेशंग सिंपस्तु फिष्य। ऍ्च क्वाल flashlight लिखनव यहां थिजिप सिंप इस प् Northwest čा стран बाहिशत KP College और भूऑल वहां ऩू लेन पिव्त बाहें हो प्र्य। to accurately access distance and depth which is extremely useful for that means, maneuvering within their complex environment and stalking prey na eusma na ko paakad na kile aprender शमर रोट रस्पोंब टाकर्ण पकाड़ा आपी किलिह for estas in their eyes than the c journeys responsible for color vision to assist with their night vision so the increased number of rods allows them to detect the movement of prey in darkness where the color vision would not be useful so next point tiger survey structure at the back of eye behind the retina called the teptum lucidum and that enable them to have a better night vision so these are the characteristics next point you can write here this mirror-like structure effect light back into the eye as a second at a second time to help produce the brighter image this set the teptum lucidum causes their eyes to glow at the night when a light is shown on them cats in general have a broad horizontal line of the neck that means you can write this ठीक है इस तरह से आप इसको राइट कर सकते हो बाकी के correct districts है रहे है कि सो यह सब होगे आप और भी आप यहां पर गूगल से सर्च करके राइट कर सकते हो लिखना चाहो कि एक क्वेस्टिन नबर मरा वन हुआ बाकी बात करें क्वेस्टिन नबर टू पे आएं तो एंसर दो फॉलॉइंग क्वेस्टिन बोला गया है वाइश नेक्स आर कॉल्ड फार्मर्स फ्रेंड ठीक है अगर आप वी इसनेक तो देखो इसनेक को कोई भी देखेगा तो सबसे सरके पही है कोई भी उसका दोस्त नहीं बनना चाहिए लेकिन लेकिन और घूर ठीक होते हैं किह ने दोस्ती तो करता नहीं दोनों के उनल इसका थो सकता है तो टिक है देखते हैं इसका अंसर क्या हो सकता है second उसके बाद question है आपका which animal are used to earn live live food and how किस तरह से तो इसका भी देखेंगे एक दो marks का है तीन marks थ्री marks का है चलो पहले का देखें snake is a farmer's best friend because he kills that means snake kills mouses which destroy farmer's crop क्योंकि आगो क्या करते हैं जो snake होते हैं वो चुहे को मार डालते हैं खा जाते हैं और चुहे जो होते हो farmers के that means crops को नुक्सकान करते हैं तो उसके लिए फराज जब चुहे मर जाएंगे तो farmer को यहां पर फायदा हो जाएगा and also frog destroy farmers crop frog को भी ठीक है crop को करते हैं तो उसको भी मार डालते हैं सांप आपको जानता है चुहे भी खाते हैं और यहां पर आपके frog okay मैं धग भी and snake favorite food is mouse and frog so he reduce number of animals and help the farmers ठीक है तो श्नेक का favorite food क्या है ठीक है चाई biscuit रख होगे तो नहीं खाएगा कोई भी चीज़ाब रखते हो लेकिन अगर उसके सामने frogs आ गये या फिर mouse आ गये तो क्या करेगा गट कर जाएगा moving so a होगा बाकि second question की बात करें उसका answer आएगा yes animal are used to earn livelihood like snakes chamas following peoples also depend upon them animals on their livelihood जैसे की milkman get milk from the cows and buffalo to sell to their livelihood ठीक है fishes man cash fishes to sell the market and a money that means this example by these example you can explain that term so now question number two is your completed now let me come on third question third question is your correct or incorrect हमें हापे identify करना है strike of the incorrect word and frame the correct word आपको क्या करना है जो incorrect है उसको cut कर देना है बाकी जो correct है उसी को right करना है बरबर उस पर टिक कर सकते हो आप question को एक करके पढ़ेंगे पांच question है काफी मस्त और simple है interesting question है देखो पहला किसके अंदर बोला है if the body does not get enough food enough and healthy food then the body become अगर हमारे बोड़ी को proper food मतलब पूरी मात्रा में food ना मिले और healthy food ना मिले तो हमारी बोड़ी क्या हो जाएगी it becomes fit या फिर वीक हमारी बोड़ी जो है एकदम fit रहेगी या फिर वो यह वाला answer रहेगा if the body gets proper food अगर हमारी बोड़ी को proper food मिलता है then it gives does not get that means if it gives या फिर वो देगा या फिर नहीं देगा protection अगेंस डिस अगर हमारी बोड़ी को proper food मिलेगा तो क्या करेगा हमारे that means डिस से बचाएगा so it gives डिस तो does not को क्या करोगे कट कर दोगे इस तरह से नेक्स्ट है eating home made fresh food keeps the body tired या फिर एक्टिव अगर हम घर से बना हुआ खाना fresh खाना को खाते हैं तो हमारी जो बोड़ी है वो tired रहेगी ठकी हुई या फिर active रहेगी आप जानते हो कि active रहेगी तो टायड को हम कट कर देंगे इस तरह से नेक्स्ट वें जल्पा फिल सश्टी जब जल्पा को प्यास लगती है see always drink cold drink तो क्या हुआ हमेशा उसे वह हमेशा क्या करती है cold drink पीती है ठीक है ठंड़ा पिए so this habit will have good या फिर bad effect on our body अगर आपको प्यास लगती हमेशा cold drink पीते हो तो आपकी body पर क्या करेगा bad effect करेगा good नहीं तो हम क्या करेंगे यहां पर यहां पर good को cut कर देंगे because this habit will have a bad effect on our body ठीक है next for such food such as chips pizza extra are useful or harmful for our body जैसे कि आप जानते हो जैसे कि बाहर की चीज़े होती है food pizza ठीक है useful नहीं बोलेंगे useful को cut कर देंगे harmful ठीक है तो यह आपका question number three complete हो गया now question number four name any two food item of each of the following test तो देखो आपको दो कोई भी food का नाम दे देना जो मैं यहां पर लिखा रहा हूं ज़रूरी नहीं होई यहां भी भी लिक हो ठीक है आप अपने साफ से लिख सकते हो salty food के नाम लिख दो sweet लिख दो सोर वाले ठीक है spicy और bitter तो salty नमक वाले कोई भी लिख सकते हो यहां पर खिचड़ी लिख सकते हो ठीक है इस तरह से तो भी कोई प्रोब्लम नहीं आने वाला है तो यहां पर क्वेस्टन नंबर फॉर कंप्लेट अगर अभी तक आपने नहीं सब्सक्राइब किये तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बिल आइकन को प्रेस किजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहें और हम आजाते हैं कोई से नमर फाइब पर गीप रिजिंस में फस्ट है सम फूड आइटम सारे इस्टोर फोर्द फॉल येर विकॉस ठीक है कुछ फूड आइटम सोते हैं फूर साल तक उसको हम क्या करते इस्टोर करके रखते हैं विकॉस क्या होता है उसके अंदर फिकॉस सम्मल जो ग्रेंस होते हैं दाने होते इसको क्या करते हैं संलाइट में यहां पर उसको सुखाते हैं स्टोरेज के पहले क्यों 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 इसके अंदर जो है वो थोड़े बहुत पानी घाटमी से और ड्राय नहीं रहता है प्रोपर तो इसलिए हम उसको ड्राय क करते हैं they contain moisture and can spoil that is why they are dried before they are stored so this is your complete answer of second question ना फिप्त का बी वाले का अंसर देख लेते हैं बी वाले मा आपको बोला गया name any two food items that can be stored for whole year पूरे साल तक ठीक है जैसे कि आप लोग जान सकते हो पिकल्स है हनी है सबको हम पूरे साल साल भर भर रख सकते हैं तो भी खराब नहीं होता है यहां पर यह complete होता है so thank you very much इस वीडियो के ज़्यादा शेर कीजिए like कीजिए comment कीजिए thank you